हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूं, जो चीज़ आप लोग को बताने वाला हूं, शायद ही आपको कोई बताएगा, और अगर वो बताएगा तो मतलब समझ लो उसके पास बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा। जैसे क्रिस नायक की हम एग्जांपल ले सकते हैं, अभिषेक ठाकुर की एग्जांपल ले सकते हैं। ये लोग मतलब Data Science इंडस्ट्री में बहुत अच्छे ओहदे पे हैं और बहुत अच्छा कमांड है इनका इन सभी टॉपिक्स पे, और ये लोग इन्हीं चीज़ों का रिकमेंडेशन देते हैं जिसका मैं इस वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन के साथ आपको समझाने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं क्लियर कर देना चाहता हूं दोस्तों, क्या चीज़ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो पहला, अगर आप बिगिनर हो, आपको Data Science के कॉन्सेप्ट्स को सीखना है बिल्कुल फ्री में, आपको फ्री रिसोर्सेज चाहिए, तो आपको इस वीडियो में बिल्कुल फ्री में रिसोर्सेज मिलेंगे, बहुत अच्छे अच्छे रिसोर्सेज लाइक पाइथन प्रोग्रामिंग हो गया, एनालिटिक्स हो गया, मशीन लर्निंग हो गया, डीप लर्निंग हो गया, सब कुछ बिल्कुल फ्री में मिलेगा। सेकंड चीज़ बताने वाला हूं दोस्तों, वो है आपको रेज्यूमे में कौन से प्रोजेक्ट्स ऐड करने हैं। और केवल मैं प्रोजेक्ट्स के बारे में ही नहीं बताऊंगा, प्रोजेक्ट्स के सोर्स कोड यानी जो कोडिंग करते हो वो भी आपको अवेलेबल होगा, लेकिन मैं ये रिकमेंड करूंगा उसको डायरेक्टली आप कॉपी पेस्ट नहीं करो। अगर आप बिगिनर हो, आपको शुरू में कोड लिखने में प्रॉब्लम आ रही है, रेफरेंस लेना चाहते हो, तो उन कोड्स का आप लोग यूज कर सकते हो। तो मतलब एंड टू एंड आप रेज्यूमे में अपने स्किल्स को क्या मेंशन करने वाले हो वो पढ़ने में आपको मदद मिलेगी, और इसके साथ साथ रेज्यूमे में आपको कौन से प्रोजेक्ट्स डालने हैं उनका सोर्स कोड भी आपको मिलेगा, जिससे कि आप आसानी से प्रोजेक्ट्स को बिल्ड कर पाओगे। तो हाय दोस्तों, मेरा नाम कैस है, मैं एक data engineer हूँ इन भारती एयरटेल, और पिछले ढाई साल से मैं वीडियोस बना रहा हूँ, आप लोग की हेल्प करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम, लिंक्डइन पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं कैगल के बारे में। पिछले मैंने वीडियो में कैगल के बारे में आप लोग को बताया था। कैगल एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जहां पे आप कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो और Data Science जॉब लेने में उससे मदद ले सकते हो। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैगल कैसे आपकी हेल्प करता है नॉलेज गेन करने में और इसके साथ साथ रेज्यूमे बिल्ड करने में। तो देखो, कैगल बेसिकली तीन चीज़ें प्रोवाइड करता है, एक तो लर्नर्स के लिए, उसके बाद डेवलपर्स के लिए और उसके बाद रिसर्चर्स के लिए। तो हम बेसिकली फोकस करने वाले हैं लर्नर्स को कैगल क्या-क्या चीज़ प्रोवाइड करता है और इन सभी चीज़ों में से क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है हम लोग के लिए, जिसको हम अपने लिए यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारा जो स्किल है वो इम्प्रूव हो सके, रेज्यूमे इम्प्रूव हो सके। तो देखो, यहाँ पे स्क्रीन पे आप लोग देख रहे होगे बहुत सारी चीज़ें लर्नर्स में प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे beginner competition, practical courses, public data set, इसके बाद public notebooks, ML competition hosting, model training data set, open source models. तो मतलब कैगल बहुत सारी चीज़ आपको प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन इनमें से सभी चीज़ आपको अभी सीखना नहीं है क्योंकि अभी आप बिगिनर हो, बहुत सारी चीज़ें सीखने जाओगे तो कुछ नहीं सीख पाओगे, सब कुछ मिक्स हो जाएगा और आप लोग आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो मैं दो चीज़ इसमें से आपको रिकमेंड करता हूँ। पहला जो है वो है प्रैक्टिकल कोर्सेज। प्रैक्टिकल कोर्सेज बोले तो यहाँ पे केवल थ्योरी नहीं होता है कि पाइथन क्या है क्या नहीं है, मशीन लर्निंग मॉडल क्या है क्या नहीं है, मतलब केवल थ्योरेटिकल नहीं होते हैं, प्रैक्टिकल कोर्सेज होते हैं। लाइक यहाँ पे अगर आप कोई मशीन लर्निंग मॉडल सीखोगे तो यहाँ पे आपको इंप्लीमेंट करके बताया जाएगा, लाइक उसको आप कोड भी कर पाओगे बहुत आसानी से। और दोस्तों मैं आप लोग को एंड टू एंड बताता हूँ यहाँ पे कौन-कौन से प्रैक्टिकल कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कोर्सेज में स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग, जिसमें आपको पाइथन प्रोग्रामिंग सिखाया जाएगा। आपके पास पाइथन प्रोग्रामिंग का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, लाइक जीरो नॉलेज है कोडिंग का, तो भी आप इस कोर्स को ले सकते हो और बिल्कुल फ्री है। मैं कई बार बोल चुका, कैगल का ये जो रिसोर्स है बिल्कुल फ्री है, ऑथेंटिक है। बहुत बड़े-बड़े डेटा साइंटिस्ट जो अभी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं वो लोग भी इसको यूज करते हैं, तो आप लोग भी इसे यूज कर सकते हो और बहुत अच्छा कमांड पा सकते हो पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे। इसके साथ Python, introduction to machine learning, pandas, data visualisation, SQL, deep learning, computer vision, यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन पे बहुत सारे कोर्सेज हैं, मतलब सभी के सभी कोर्सेज फ्री और प्रैक्टिकल कोर्सेज हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल कहने का मतलब क्या है। इसके साथ साथ कुछ गाइड्स हैं, जैसे आपको टेंसरफ्लो सीखना है, मशीन लर्निंग अगर आपने पढ़ा होगा या फिर थोड़ा बहुत आइडिया है तो टेंसरफ्लो के बारे में आप लोग जानते होंगे। आर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का गाइड, आप कैगल कंपटीशन में कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हो। अब देखो मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ पाइथन प्रोग्रामिंग कोर्स का। पाइथन प्रोग्रामिंग कोर्स मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो सभी लेसन्स हैं, hello Python, functions, boolean condition, list, loop and list comprehensions, इसके साथ साथ स्ट्रिंग, डिक्शनरीज, और सभी के सभी में ट्यूटोरियल्स हैं, उसके साथ एक्सरसाइज है। देखो कितने मजे की बात है ना, केवल यहाँ पे you know theoretical concepts नहीं है, आप पढ़ोगे, इंप्लीमेंट करोगे। और मैं तो ये कहता हूँ ना, ये कोर्सेज अगर आप कहीं और लेने जाओ तो बहुत मुश्किल होगा। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि केवल ये कोर्स करने से आपको जॉब मिलने वाली है, लेकिन स्टार्ट करने के लिए, एक बेसिक फाउंडेशन बनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। मतलब आप ऐसा सोचो कि केवल ये पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोर्स करके आपको Data Science में डेटा साइंटिस्ट की नौकरी मिल जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। लेकिन इस कोर्स को करने के बाद आपका फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। इसके बाद अगर आप कुछ पढ़ते हो वो बहुत अच्छे से एड ऑन होगा, स्टैक बनेगा एक स्किल्स का जो आपको हेल्प करेगा जॉब्स पाने में। तो ये देख सकते हो, ये पाइथन का कोर्स था। इसके साथ साथ मैं एक और कोर्स आपको दिखाना चाहता हूँ। अगर मैं यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू डीप लर्निंग या फिर कंप्यूटर विजन का कोर्स ओपन करता हूँ तो यहाँ पे भी देख सकते हो सब कुछ है। जैसे कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क जो होते हैं, कॉन्वोल्यूशनल क्लासीफायर्स हैं, मैक्स पुलिंग है, स्लाइडिंग विंडो है, इसमें सब कुछ है, ट्यूटोरियल्स हैं, एक्सरसाइजेस हैं। देखो इसमें बहुत, जैसे आप ऐसा सोचो ना कि कोई बूट कैंप है उसमें बहुत डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, बहुत बेसिक से बहुत एडवांस तक पढ़ाई जाती हैं।
नो डाउट उनका एक अलग ओहदा है, उसमें बहुत सारी चीज़ें अलग आपको मिलेंगी, मेंटरशिप मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेंगी। लेकिन अगर आपके पास पैसे नहीं है या फिर आप बेसिक फाउंडेशन लेना चाहते हो तो इन कोर्सेज से आप लोग ले सकते हो। इसी के साथ मैं एक चीज़ आप लोग को बताना चाहता हूँ दोस्तों, अगर आप एंड टू एंड एक क्यूरेटेड कोर्स ढूंढ रहे हो Data Science फील्ड में, तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ ऑडिन स्कूल का data science boot camp. Online live classes यहाँ पे दोस्तों आपको मिलती हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको ऑनलाइन लाइव क्लासेस मिलती हैं। छः महीने में आप लोग जॉब रेडी हो जाते हो। यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग प्रोवाइड किया जाता है और बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाती हैं। आपको ये Bootcamp हेल्प करता है जॉब्स पाने में। ये आप लोग के लिए कंपनीज लेकर आते हैं जिसमें आप डायरेक्टली इंटरव्यू दे सकते हो और वहां से जॉब पा सकते हो। तो देखो यही चीज मैं कह रहा था, कैगल पे पढ़ना टोटली डिफरेंट है, किसी Bootcamp में पढ़ना टोटली डिफरेंट है। कैगल पे आपको मेंटरशिप सेशन नहीं मिलेगा, आपको वहाँ पे प्लेसमेंट सपोर्ट नहीं मिलेगा, लाइव क्लासेस नहीं मिलेंगी। तो ये सारी चीज़ें अगर आप चाहते हो, इन सभी चीज़ों की आपको अगर ज़रूरत है तो आप लोग ऑडिन स्कूल का Data Science Bootcamp जरूर से चेक करना। और दोस्तों अगर इस Bootcamp के बारे में बताऊं तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर 2023 से इनका नेक्स्ट बैच स्टार्ट हो रहा है। इसकी फी 99,000 प्लस जीएसटी है। और दोस्तों यहाँ पे आपको 30,000 तक का स्कॉलरशिप भी मिल जाता है और यहाँ पे EMI ऑप्शन भी अवेलेबल है। अगर मान लो आप 99,000 प्लस जीएसटी एक बार में नहीं दे पा रहे हो तो आप लोग EMI ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हो और मंथली आप लोग इनको फी दे सकते हो और अपना पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हो। और दोस्तों ऑडिन स्कूल से 500 से भी ज़्यादा कंपनीज हायर करती हैं और इनके Students बहुत सारे कंपनीज में प्लेस्ड हैं, ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, तो उनको भी आप सर्च कर सकते हो, इनके सक्सेस स्टोरीज को पढ़ सकते हो। इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और उन Students से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हो इनके Bootcamp के बारे में, कैसा Bootcamp है, आपको ज्वाइन करना चाहिए कि नहीं। आप अपने सिचुएशन के हिसाब से खुद को जज कर सकते हो कि आपको इस Bootcamp की ज़रूरत है कि नहीं। दोस्तों वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं और बात करते हैं अब दूसरे टॉपिक के बारे में। पहला टॉपिक क्या था? लर्निंग रिसोर्सेज फ्रॉम कैगल, जो कि लर्नर्स जो बिगिनर है Data Science फील्ड में आना चाहते हैं, Data Science फील्ड के बारे में जानना चाहते हैं, वो लोग उन कोर्सेज को कर सकते हैं और एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस बना सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। अपना सेकंड जो पॉइंट है वो है कि आप अपने रिज्यूमे में कौन से प्रोजेक्ट्स ऐड करोगे और उन प्रोजेक्ट्स का आपको सोर्स कोड कहाँ से मिल पाएगा। देखो सोर्स कोड कहने का मतलब ये नहीं है कि आपको उसको कॉपी कर लेना है, बस उसको पेस्ट कर लेना है, अपने गिटहब पे डाल लेना, नहीं। आप बिगिनर हो तो जाहिर सी बात है आपको कोडिंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, तो आप कैसे उन सोर्स कोड से एक रेफरेंस ले सकते हो और खुद से उन प्रोजेक्ट्स को बना सकते हो। तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं जो नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है पब्लिक नोटबुक्स। लर्नर सेक्शन में आपको पब्लिक नोटबुक का एक सेक्शन मिल जाता है। अगर आप पब्लिक नोटबुक पे क्लिक करते हो तो आपके सामने बहुत सारे प्रोजेक्ट आ जाते हैं और ये जो प्रोजेक्ट्स है ना, तो दोस्तों आपको प्रोजेक्ट्स देखने के लिए पब्लिक नोटबुक्स पे क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे आपके पास वाइड रेंज ऑफ प्रोजेक्ट्स आ जाएंगे। अगर आप बहुत बिगिनर हो, इंटरमीडिएट हो, एक्सपीरियंस लेवल तक के ही आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट्स मिलते हैं। यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे फिल्टर्स हैं, लाइक आपको पाइथन में प्रोजेक्ट चाहिए, आर में चाहिए, बिगिनर लेवल के प्रोजेक्ट, एनएलपी, रैंडम फॉरेस्ट, आप मशीन लर्निंग मॉडल के बारे में सुना होगा आपने, जीपीयू, टीपीयू, कंपटीशन नोटबुक, सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा और सब कुछ फ्री में है। लाइक आपको कुछ भी पे नहीं करना है, किसी को नहीं पे करना है, बस आपको पढ़ना है, टाइम देना है कैगल को, और आपको कैगल बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग एक रिज्यूमे देगा और आपके स्किल्स का जो स्टैक है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों अब मैं एक प्रोजेक्ट ओपन करके आपको दिखा दे रहा हूँ जिससे कि आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ सकें। जैसे कि ये मशरूम क्लासिफिकेशन है, इसको हम ओपन करते हैं। देखो यहाँ पे ना बहुत मतलब सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा, लाइक पूरा कोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, स्क्रीन पे भी आप लोग देख सकते हो, सब कुछ है यहाँ पे, मतलब ए टू जेड। यहाँ पे इनपुट डेटा कौन सा यूज हुआ है, आउटपुट क्या आया है, कमेंट्स कुछ हैं वो आपको, जैसे सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको बाद में ऐसा लगेगा कि मुझे कैसे कोड करना है, कैसे चीज़ों को समझना है। यहाँ पे आपको टेक्स्ट टू इमेज गैन्स का यूज करके टेक्स्ट टू इमेज करके एक प्रोजेक्ट है, मतलब अगर आपके पास टेक्स्ट है तो कैसे उसको इमेज में कन्वर्ट कर सकते हो, ये यहाँ पे एक प्रोजेक्ट है, जैसे देख सकते हो इमेज यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। और इसके साथ साथ और भी हैं, जैसे मैं सी ऑल पे क्लिक करता हूँ और देखता हूँ कितने प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे, ट्रेंडिंग प्रोजेक्ट्स बेसिकली। तो यहाँ पे देख सकते हो टेक्स्ट टू इमेज करके एक प्रोजेक्ट था, उसके बाद टेक्स्ट टू वीडियो करके है, मतलब ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स ना उनको आप रिज्यूमे में अगर आप ऐड कर देते हो तो आपका जो क्लासमेट होगा वो खुद सोचेगा भाई तूने कहाँ से प्रोजेक्ट किया, ये तो किसी बूट कैंप में नहीं कराया जाता है, कहीं भी अवेलेबल नहीं है। लेकिन कैगल पे सब कुछ अवेलेबल है, जैसे text to image Hugging Faces का है, इसको भी आप लोग ओपन कर सकते हो, नोटबुक को बहुत आसानी से पढ़ सकते हो, मतलब हर एक चीज़ देखो यहाँ पे libraries to be imported, model कौन सा यूज़ हो रहा है, कैसे आपको प्रॉम्प्ट लिखना है। देखो यहाँ पे इमेज आ गया, जैसे प्रॉम्प्ट यहाँ पे क्या लिखा है, an astronaut riding a green horse, देखो यहाँ पे इमेज आ गया। ये सभी प्रोजेक्ट अगर आप यूज करते हो तो मतलब आपके लिए तो बहुत अच्छा हो जाएगा ना रिज्यूमे में। तो यार इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको आप लोग फॉलो करना। अगर उससे रिलेटेड कोई इशू आता है, लाइक प्रोजेक्ट बिल्ड करने में कैगल से रिलेटेड कोई इशू आता है, आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, मैं आप लोग की मदद करने के लिए तैयार हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। ऑडिन स्कूल का जो Data Science Bootcamp है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे भी आप लोग चेक कर सकते हो। अगर आप एक क्यूरेटेड कोर्स चाहते हो Data Science का तो ऑडिन स्कूल का Data Science Bootcamp आप लोग के लिए बहुत अच्छा हो सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning. Thank you.